नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, वशीकरण एक ऐसी प्रक्रिया जिसके माध्यम से आप अपने रूठों को मना सकते हैं, किसी को अपना बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वो लोग जो आपसे रूठ गए हैं वो आपके पास लौट आएं, या फिर आप कुछ ऐसा चाहते हैं कि आप किसी से प्यार करते हैं लेकिन वो है कि आपकी तरफ मुड़कर भी नहीं देखता, आपसे बात करना भी पसंद नहीं करता, या फिर किसी के साथ कुछ वक्त बिताना चाहते हैं, एक ऐसा शख्स जिससे आप बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और वो आपसे बात तक करना पसंद नहीं करता, तो ऐसे में आपको ज़रूरत है एक प्रचंड वशीकरण की। जी हाँ, और ये वशीकरण मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, एक ऐसा एक ऐसा प्रचंड वशीकरण जिसको एक बार अगर आपने कर लिया तो आप इस वशीकरण को ताउम्र भूल नहीं पाएंगे कि क्या वशीकरण इतना सच्चा, इतना पक्का, इतना प्रचंड भी हो सकता है। जी हाँ, आज ऐसे ही वशीकरण विधि के बारे में मैं आपको बताऊंगी जिसमें एक आसान सी विधि और एक प्रचंड मंत्र किसी को भी आपके वश में कर सकता है, किसी को भी आपके पास आने के लिए मजबूर कर सकता है। और इस विधि के लिए आपको कुछ ज़्यादा सामग्री की आवश्यकता भी नहीं होगी, सिर्फ चंद सामग्री और वो व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ आपका हो जाएगा, ताउम्र के लिए सिर्फ आपका ही रहेगा। अगर आप चाहते हैं हमेशा के लिए उसे अपने पास रखना या किसी के साथ कुछ वक्त बिताना, तो फिर इस विधि को ज़रूर आजमाइएगा, क्योंकि एक ऐसी प्रचंड विधि है जिसके माध्यम से आप किसी को भी अपना बना सकते हैं, फिर चाहे वो आपके परिवार का कोई सदस्य हो, आपकी कोई भाभी हो, या वो जिससे आप प्यार करते हैं। तो आइए बिना समय बर्बाद करते हुए विधि शुरू करते हैं और मैं आपको बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहले उस व्यक्ति का ध्यान आपको करना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं, और जो सामग्री इसमें चाहिए बड़ी सरल सी सामग्री है, उसमें आपको उस व्यक्ति की फ़ोटो की आवश्यकता होगी जिसे आप वश में करना चाहते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। जब आप उसकी फ़ोटो लेंगे, अपने पास इसकी फ़ोटो रखेंगे, तो वो व्यक्ति किस तरह आपके वश में हो जाता है, सिर्फ एक प्रचंड मंत्र के माध्यम से। तो आइए बिना समय बर्बाद करते हुए मैं आपको बताती हूँ। लेकिन एक और ख़ास बात मैं आपको बता दूँ कि जब आप इस विधि का प्रयोग कर रहे हो तो ध्यान रहे कि आसपास कोई ना हो, कोई भी व्यक्ति आपको ये विधि करते वक्त ना देखे, अन्यथा इसका असर जो है वो कम हो जाएगा। तो आइए विधि शुरू करते हैं। तो आपको सबसे पहले उस व्यक्ति की एक फ़ोटो लेनी है जिसे आप हैं वश में करना चाहते हैं। आप चाहते हैं जो व्यक्ति आपके पास आ जाए, जिसके साथ आप कुछ समय बिताना चाहते हैं, या सीधा-सीधा कहूँ आपको तो जिसके साथ आप संभोग करना चाहते हैं, तो उस व्यक्ति की फ़ोटो आपको लेनी है। आप महिला हैं, पुरुष हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप उस व्यक्ति की फ़ोटो लीजिए जिसे आप अपने पास बुलाना चाहते हैं। उस व्यक्ति की फ़ोटो आपको लेकर इस तरह रखनी है और अपनी तर्जनी उंगली पर रखकर इस तरह उंगली को घुमाना है।
और इसी तरह करते हुए आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है और 121 बार आपको मंत्र का जाप करना है। तो आइए वो प्रचंड मंत्र क्या है मैं आपको बताती हूँ। और वो मंत्र है ओम भगवती दायिनी देव मम वश्यम करु करु स्वाहा। एक बार फिर मैं आपको मंत्र बताती हूँ, मंत्र को नोट कर लीजिए। ओम भगवती दायिनी देव मम वश्यम करु करु स्वाहा। जी हाँ, इस मंत्र का जाप आपको 121 बार करना है। और हाँ, ध्यान रहे कि ये कार्य आपको लगातार तीन दिन करना होगा। तीन दिन में सिर्फ सात बार ऐसा करना होगा। 121 बार जैसे ही तीन दिन के अंदर पूरे होंगे वो व्यक्ति आपकी तरफ खिंचा चलाएगा। आपको उससे कोई कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद आपसे कांटेक्ट करेगा और आपसे मिलने के लिए तड़पेगा, चाहेगा कि बस आप उसके आसपास रहें। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो ये विधि, ये प्रचंड विधि को ज़रूर अपनाइए और किसी भी व्यक्ति को जिससे आप प्यार करते हैं, जिसे आप अपना बनाना चाहते हैं, उसे अपना बनाइए। और इस मंत्र का उच्चारण सही प्रकार से कीजिएगा और किसी गलत मंशा से इसका प्रयोग मत कीजिएगा। तो दोस्तों, इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। फिर हाजिर होंगे एक और नई प्रचंड वशीकरण विधि के साथ, जिसमें आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपने अपनों को पास ला सकते हैं। और अगर कोई समस्या है तो दिए गए नंबर पर आप गुरु माता से संपर्क कर सकते हैं और अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं, क्योंकि गुरु माता के पास आपकी हर समस्या का समाधान है। नमस्कार।